नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं गरिमा भारती। कुछ ही दिनों में नए साल का आगमन होने वाला है और आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि धार्मिक रीति रिवाज के अनुसार अगर आप नए साल की शुरुआत करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका और सबसे अच्छा उपाय क्या हो सकता है। इस चर्चा के लिए हमारे साथ जाने माने ज्योतिषाचार्य दैवज्ञ Dr Shripati Tripathi जी मौजूद हैं। आचार्य जी, आपका Live Cities में बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार, सभी दर्शकों को नमस्कार और नौ वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं।
वीडियो की शुरुआत से पहले हम आपको आचार्य जी का परिचय दे देते हैं। आचार्य जी जाने माने ज्योतिषाचार्य हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में हस्तियां इनसे परामर्श लेती हैं कि भविष्य में क्या करना उचित होगा, वर्तमान में किस तरह से चले कि जीवन में सब कुछ भला चंगा हो, और इनकी जितनी भी भविष्यवाणियां हैं वो आज तक सही और सटीक बैठी है। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं, जानते हैं कि धार्मिक तौर तरीकों के साथ किस तरह से नए साल की शुरुआत हम कर सकते हैं। आचार्य जी, कौन सा तरीका ऐसा है जिससे हम नए साल की शुरुआत कर सकते हैं? क्योंकि 31 को पार्टी तो बहुत लोग करते हैं, लगभग सभी लोग करते हैं, और एक तारीख को पिकनिक वगैरह चले जाते हैं, लेकिन धर्म क्या कहता है?
जी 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 धार्मिक दृष्टिकोण से प्रातःकालीन जैसे आप उठते हैं तो बिस्तर पर ही रहते हैं, उसी समय अपने दोनों हाथ को खोलकर उंगली को अपने हाथ को देखते हुए आप मंत्र पढ़ें। कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले तु गोविंदः, प्रभाते कर दर्शनम। यह मंत्र पढ़कर अपने हाथ को प्रणाम करें, अपने हाथ को चूम लें, उसके बाद अपना दाहिना पांव धरती पर रखें और अपनी दिनचर्या की शुरुआत करें।
तो ये सबसे अच्छा तरीका है नए साल की शुरुआत करने की। हम जानना चाहेंगे आचार्य जी से कि और ऐसे कौन से मंत्र हैं, हम पांच मंत्रों को ही लेते हैं, जिसके साथ नए साल की शुरुआत करने से पूरा साल अच्छा बीते, शुभ बीते। तो एक एक कर आप हमें वो मंत्र बताइए और ये भी बताइए कि उन मंत्रों से पूरे साल क्या लाभ मिल सकता है।
जी, हमारे नौ ग्रह हैं और नौ देवता हैं, तो अगर नौ ग्रह आपके उन अनुकूल रहेंगे तो आपका वर्ष भी आपका बेहतर व्यतीत होगा। तो सबसे पहले आप नौ ग्रह को प्रणाम करें, इस मंत्र से प्रणाम करें। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी, भानु शशि भूमि सुतो बुधश्च, गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतवः, सर्वे ग्रहा शांतिकरा भवन्तु, सर्वे ग्रहा शांति करा भवन्तु सर्वे ग्रह कुर्वन्तु सर्वे मम सुप्रभातम। इस मंत्र से अपनी सुबह की शुरुआत करें, नौ ग्रह को प्रणाम करें, अपनी दिनचर्या की शुरुआत करें।
इससे नवो ग्रह जो है वो अनुकूल रहेंगे पूरे साल में, अगर आप इस, इस मंत्र के साथ शुरुआत करें।
हाँ, इस मंत्र से नौ ग्रह को प्रणाम किया जा सकता है, स्मरण किया जा सकता है और उनकी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी।
जी। अगला मंत्र जानना चाहेंगे कि अगला कौन सा मंत्र है और किन देवी देवता को ये मंत्र समर्पित होने वाला है।
जी, कोई भी काम शुभ, कोई शुभ काम करने के पूर्व गणेश जी की पूजा की जाती है और गणेश जी की पूजा के पश्चात ही किसी देव, देवी और देवता की पूजा होती है। तो आपका दिन, आपका वर्ष, आपका नूतन यह वर्ष आपके लिए गणेश जी की कृपा बनी रहे, सुखकारी रहे, इसलिए निश्चित रूप से गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। इस मंत्र से आप अपने दिन की शुरुआत करें। विघ्नेश्वराय वरदा यसुरा प्रियाय लंबोदराय विकटाय गजाननाय नागाननाय सुतय विभूषिताय गौरी सुताय गणनाथ नमो नमस्ते। आपके जीवन में सभी मंगल हो, गणेश जी की कृपा बने, आपका वर्ष सुखकारी मंगलकारी हो, इसलिए इस मंत्र के पाठ या इसका श्रवण भी आप कर सकते हैं। अगर मंत्र पढ़ने में दिक्कत है, चूंकि लिखता है कि मंत्र में ही प्राण है, तो आप इस मंत्र की शुरुआत जो है, दिन की शुरुआत यह मंत्र सुनकर भी कर सकते हैं।
जी। जी। मंत्र को का उच्चारण करने के साथ साथ मंत्रों को सुनना भी बहुत शुभ है।
जी जी, आप मंत्र अगर जो पढ़ने में क्लिष्ट है, जो नहीं पढ़ सकते हैं, आप निश्चित रूप से उस मंत्र को आप सुनकर अपनी दिनचर्या की शुरुआत करें।
जी। अगला कौन सा मंत्र है, किस देवी देवता को समर्पित है हमारा अगला मंत्र?
जी, माता रानी को यह मंत्र समर्पित है, आप सभी भी जानते हैं। आपका वर्ष मंगलमयी हो, इसके लिए निश्चित रूप से आप यह मंत्र जानते हैं, पढ़ें। सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। माता रानी को प्रणाम करें, आपकी सारी अभिष्टि की कामना हो, अभिष्ट सिद्धि हो, आपका वर्ष जो है आपका मंगलमय हो। इस मंगल कामना के लिए इस मंगल मंत्र को पढ़ते हुए आप अपने दिन की शुरुआत करें।
जी। चौथा मंत्र कौन सा होगा और किस देवी देवता को ये मंत्र समर्पित होने वाला है?
निश्चित रूप से यह जो मंत्र है, लक्ष्मी जी की आराधना के बाद विष्णु भगवान को यह मंत्र समर्पित है।
जी।
उनकी आराधना से, इनकी पूजा पाठ से जीवन में वैभव, सुख और संपत्ति सब आती है। बरहा पीड़म नटवर बपुः कर्णयो कर्णिकारम बिभ्रद्वासः कनक कपिशं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणोरधरसुधया पूरयन् गोपवृन्दै वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशद गीति कीर्ति। इस मंत्र से अपने वर्ष का पहला दिन जो है उसकी शुरुआत करें। भगवान विष्णु भगवान की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी।
जी, पांचवा और अंतिम मंत्र कौन सा है जिसके साथ नए साल की शुरुआत करना शुभ साबित हो सकता
जी, पांचवा जो है, आप हनुमान जी की पूजा करें।
है? जी।
उनकी आराधना, हनुमान जी की पूजा, इनका पाठ करने से ये बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं और इनकी कृपा मिलती है। इस मंत्र से आप पढ़ें। मनोजवम मारुत तुल्य वेगम जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वा नरयूथ मुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय रा की कौशलपुर राजा, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजरी बिहारी, माम अभिरक्षय रघुकुल नायक धृतवर चाप, रुचिर कर सायक प्रणव पवन कुमार, खलबन पावक ज्ञान घना जासु हृदय आगार, बसहि राम सर चापुधर। ये जो भारती जी, गरिमा जी, यह सभी मंत्र अपने आप में अबूझ है।
जी।
इस, इसमें किसी भी एक मंत्र को, हनुमान जी के किसी भी एक मंत्र को पढ़कर आप अपनी मनोकामना की पूर्ति कर सकते हैं। आपका दिन तो अच्छा होगा ही और नूतन वर्ष जो है वह भी आपके लिए काफ़ी शुभकारी, मंगलकारी और उन्नतिकारी होगा।
जी, हमने तो पांचों मंत्रों को जान लिया है, लेकिन ये भी जानना चाहेंगे कि इन पांच मंत्रों का जब हम उच्चारण कर रहे हों या फिर इन्हें सुन रहे हों तो किन बातों का ख्याल रखना होगा, यानी कि नहाने धोने पूजा करने के बाद ये सारी चीजें करनी है।
जी, निश्चित रूप से हमारे देवी और देवता जो हैं वो मंत्रों के वशीभूत हैं। तो कभी भी अशुद्धता के साथ, जैसे आप उठे बिना स्नान ध्यान किए, बिना ब्रश किए, बिना अपने आप को फ्रेश किए, आप यह मंत्र बिल्कुल न सुने। पूजा स्थान पर बैठ जाएं, इस मंत्र को सुने, इस मंत्र को पढ़ें। लिखा है कि यह सूची प्रयतो भूत्वा, मतलब सूची मतलब शुद्धता के साथ। अगर आप जितनी शुद्धता के साथ आप मंत्रों का जप करेंगे, मंत्रों का पाठ करेंगे, देवी देवताओं की आराधना, पूजा, अभ्यर्चना करेंगे, हमारे देवी देवता उतनी जल्दी ही मुदित होंगे। मुदित मतलब वह प्रसन्न होंगे और आपको शुभ फल देंगे। तो देवी देवता के लिए मंत्रों का उच्चारण और शुद्धता तो अति आवश्यक है।
जी।
तो आचार्य जी ने पांच मंत्र बताए हैं जिनके उच्चारण के साथ, या फिर अगर आप उच्चारण ना कर पाएं तो इन मंत्रों को सुनने के बाद आप अपने नए साल की शुरुआत कर सकते हैं। मानना है कि इन मंत्रों के साथ अगर आप नए साल की शुरुआत करते हैं तो पूरा साल शुभ होने वाला है। देवी देवताओं का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। आप Live Cities के साथ बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहने के लिए आप हमारे Facebook पेज को भी लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद।